नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से study with PN Lodha YouTube channel पर। दोस्तों, पिछले video में हमने त्रिकोणीय संघर्ष देखा था। त्रिकोणीय संघर्ष में दोस्तों हमने पाल, प्रतिहार और राष्ट्रकूटों के बारे में तीस अति महत्वपूर्ण प्रश्न देखे थे दोस्तों, ठीक है। आज वाल आज वाले video में देखने वाले हैं हम दक्षिण भारत के तीन महत्वपूर्ण राजवंश चोल, चालुक्य और पल्लव। दोस्तों इसमें हम तीस प्रश्न देखेंगे और तीन तीस ही प्रश्न आपकी परीक्षा के लिए बहुत महत्वपूर्ण और उपयोगी साबित होने वाले हैं। दोस्तों दक्षिण भारत के राजवंशों से संबंधित एक प्रश्न जरूर पूछा जाता है, ठीक है दोस्तों। और इसमें भी विशेष रूप से जो चोल है, चोलों से विशेष रूप से प्रश्न आता है, ठीक है दोस्तों। दोनों चालुक्य और पल्लव एक तरफ है और चोल एक तरफ है, तो video बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। आप video को बिना पॉज किए पूरा अवश्य देखिए, ठीक है दोस्तों। पहले हम इनकी स्थिति देख लेते हैं दोस्तों। जैसे ये इस तरीके से दक्षिण भारत का मैप है, तो जो चोल है वो चोल जो है इस तरफ थे, ये वाला चोलों का क्षेत्र था और इधर वाला ये चालुक्यों का था, ठीक है। और पल्लव इससे थोड़े से चो, चोलों के थोड़े से ऊपर थे यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरीके से इनकी स्थिति थी थी ठीक है। जो चालुक्य थे, चालुक्यों की तीन शाखाएं हुई थी, ठीक है। वातापी के चालुक्य, कल्याणी के चालुक्य और वेंगी के चालुक्य। इस तरीके से जो चालुक्य थे इनकी तीन शाखाएं हुई हुई है, ठीक है। और दोस्तों जो चोल थे ना, चोल भी दो शाखाओं में हुए हैं। एक तो वो जो आ, हमने अशोक के अभिलेखों में पढ़ा था, अशोक का जो तेरहवां अभिलेख है वो उसमें जो उसके पड़ोसी जो राज्य हैं उनके बारे में जानकारी मिलती है, वो उनमें नाम मिलता है चोल, पांड्य और केरल पुत्र। तो ये वही चोल है जो उस काल से ही चले आ रहे हैं, ठीक है दोस्तों। उसके बाद में जो दोस्तों चोलों का जो है बाद में वापस से उदय होता है सातवीं शताब्दी के आसपास, तो हम इन चोलों के बारे में पढ़ेंगे और यही हमारी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, ठीक है दोस्तों। तो बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं आज का पहला प्रश्न। आज का पहला प्रश्न है दोस्तों, महाबलीपुरम का रथ मंदिर बनवाया था, किसने बनवाया था दोस्तों बताइए? महेंद्र वर्मन, नरसिंह वर्मन, परमेश्वर वर्मन और नंदी वर्मन। किसने बनवाया था दोस्तों बताइए जल्दी से, किसने बनवाया था? नरेंद्र वर्मन ने, नरेंद्र वर्मन प्रथम ने बनवाया था, ठीक है दोस्तों। नरेंद्र वर्मन प्रथम ने बनवाया था महाबलीपुरम के रथ मंदिर, ठीक है। अगला प्रश्न है दोस्तों, परवर्ती चालुक्यों की राजधानी थी। पूर्ववर्ती चालुक्यों और परवर्ती चालुक्य दो हुए दोस्तों। दोस्तों हमने कल राष्ट्रकूट पढ़ा था, क्या पढ़ा था? राष्ट्रकूट पढ़ा था ना। तो राष्ट्रकूट जो है चालुक्यों को खत्म करके किसके? वातापी के चालुक्यों को ख़त्म करके और राष्ट्रकूट आए और राष्ट्रकूटों को वापस ख़त्म करके और कल्याणी के चालुक्य आए। ठीक है दोस्तों, तो परवर्ती जो चालुक्य हैं उनकी राजधानी क्या थी? वातापी थी क्या? कल्याणी, कांची और तंजोर। तो क्या थी इनकी राजधानी? थी कल्याणी। ठीक है, पूर्ववर्ती की जो थी वो वातापी या बादामी थी। ठीक है, और कांची, ये जो कांची या कांजी जो थी ये पल्लवों की थी। किन की थी? पल्लवों की राजधानी थी कांची। ठीक है, और तंजोर जो थी, तंजोर या तंजावुर, ये चोलों की राजधानी थी। किन की थी? चोलों की राजधानी। ठीक है दोस्तों, तीसरा प्रश्न है दोस्तों, नटराज की प्रसिद्ध कांस्य मूर्ति किस कला का उदाहरण है? किस कला का उदाहरण है बताइएगा, बताइएगा जल्दी से। गुप्त काल, चोल काल, पल्लव काल और होयसल काल। किस काल से संबंधित है दोस्तों? ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, आपको याद रखना है। कौन सा काल है? चोल काल से संबंधित है। ठीक है दोस्तों, चोल काल से ये संबंधित है। अगला प्रश्न देखते हैं, चौथा प्रश्न, प्रसिद्ध संस्कृत लेखक दंडी किसकी राज्यसभा को सुशोभित करते थे? किसकी दंड, किसकी राज्यसभा को सुशोभित करते थे? सातवाहन, पल्लव, चोल, पांडे। किसकी राज्यसभा को दोस्तों बताइएगा जल्दी से, किसकी राज्यसभा? पल्लव। दोस्तों एक और नाम आता है भारवी। क्या नाम आता है? भारवी। ये भारवी जो था ये भी पल्लव शासक था। कौन कौन सा था उसका नाम बताइए? सिंह विष्णु। कौन था दोस्तों? सिंह विष्णु। सिंह विष्णु की सभा में था। और भारवी ने क्या लिखा? किरातार्जुनियम। किरातार्जुनियम लिखा है दोस्तों, ठीक है ना, इसको भी ध्यान रखना है। तो भारवी और दंडी जो है किनसे संबंधित थे? पल्लवों से संबंधित है, इनकी राज्यसभा से संबंधित है। ठीक है, श्री वल्लभ की उपाधियां धारण करते थे। श्री वल्लभ की उपाधियां धारण करते थे। कौन उपाधियां धारण करते थे? चालुक्य, पल्लव, पांडे, चोल। कौन उपाधियां धारण करते थे श्री वल्लभ की? चालुक्य करते थे दोस्तों। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। पल्लव रथ, पल्लव रथों जिसे पेगोड़ा कहा जाता है, सबसे बड़ा जो रथ है किसका है? द्रौपदी रथ, भीम रथ, अर्जुन रथ, धर्मराज रथ। तो दोस्तों इसमें सबसे जो बड़ा है वो धर्मराज रथ है। धर्मराज किसको कहा जाता है? युधिष्ठिर को। तो सबसे बड़ा जो है युधिष्ठिर धर्मराज रथ है और सबसे छोटा जो है द्रौपदी रथ है। तो ये ध्यान रखना, ये द्रौपदी रथ सबसे छोटा है, धर्मराज रथ सबसे बड़ा है। ठीक है, सातवां प्रश्न देखते हैं दोस्तों। पुलकेशन द्वितीय ने दूत भेजा था, कहाँ भेजा था बताइए? चीन, ईरान, इराक, सिंहल। कहाँ भेजा था पुलकेशन द्वितीय ने? ईरान भेजा था दोस्तों। ठीक है, ईरान में दूत भेजा था, दूत मंडल भेजा था किसने? पुलकेशन द्वितीय ने। ठीक है, आगे और भी आने वाला है इससे संबंधित प्रश्न दोस्तों। प्रश्न है, हेनसांग किसके समय पल्लव राज्य में आया था? ये भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। थोड़े दिन पहले, पाँच छः महीने पहले चीन के जो राष्ट्रपति हैं शी जिनपिंग, वो आए थे, तो वो भी यहाँ आए थे। कहाँ पर? महाबलीपुरम में आए थे। तो वो क्यों आए थे? उनका कहीं ना कहीं संबंध था किससे?
हेनसांग से, महाबलीपुरम का, तो वो भी वहाँ आए थे, सांस्कृतिक संबंध थे, इस वजह से मोदी जी दोनों वहाँ मिले थे, ठीक है। तो क्या आंसर है दोस्तों इसका? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों नरसिंह वर्मन प्रथम, प्रथम और लगा लीजिए तो नरसिंह वर्मन प्रथम के समय जो है हेनसांग जो है पल्लव राज्य में आया था, ठीक है। और किसके समय, किसके यहाँ आया था दोस्तों ये हेनसांग जो है हर्ष के का, हर्ष के राज्य में ये रुका था, तो आपको पता होगा, ये तो हमने पिछले वीडियो में देखा है, ठीक है। अगर आपने पिछले वीडियो नहीं देखे हैं तो उनको ज़रूर देख लीजिए, ठीक है दोस्तों। आठवां नौवां प्रश्न है, वेंगी के चालुक्य राजवंश की शाखा का संस्थापक कौन था? बताइए कौन था? इंद्रवर्मन, जयसिंह प्रथम, कुलोत्तुंग और विष्णुवर्धन। तो कौन था दोस्तों बताइए जल्दी से। विष्णुवर्धन जो है वेंगी के चालुक्यों की शाखा का संस्थापक था, था ठीक है दोस्तों। दसवां प्रश्न है, किस पल्लव शासक की उपाधि महामल्ल एवं वातापी कोंड थी? बताइए जल्दी से। किस पल्लव शासक की उपाधि महामल्ल या मामल्ल या वातापी कोंड थी? किसकी थी दोस्तों बताइए? नरसिंह वर्मन की, ठीक है दोस्तों। नरसिंह वर्मन जो है पल्लवों में बहुत ही ज़्यादा फेमस है दोस्तों, ठीक है। दोस्तों पल्लवों की जो स्थापत्य की विभिन्न शैलियाँ हैं, लेकिन इसको हम डीप पढ़ते हैं तभी अपने काम किए, रीट के हिसाब से ये ज़्यादा हमारे लिए उपयोगी नहीं है, तो इसको मैंने नहीं लिया है, ठीक है ना दोस्तों। मामल्य शैली, राज सिंह शैली, ठीक है, इस प्रकार की शैलियाँ हैं तो उनको नहीं लिया है, वो आती नहीं अपने, बहुत डीप प्रश्न है, वो इतिहास की बातें हैं, ठीक है। हमने यहाँ जनरल नॉलेज, ये आपके जो है जीके के हिसाब से ही है, ठीक है, तो जीके के हिसाब से ही आपका पेपर आता है, ज़्यादा डीप नहीं आता है, ठीक है ना। रीट में हम उसी स्तर से पढ़ रहे हैं, वैसे इसमें अच्छे स्तर के प्रश्न भी मैंने शामिल किए हैं दोस्तों। एक आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी है कि यदि आप जो है एसएसटी से तैयारी कर रहे हैं तो आपको एक किताब लानी चाहिए। किताब का नाम बता देता हूँ मैं, किरण। क्या नाम है किताब का? किरण प्रकाशन की। और किरण प्रकाशन की किताब में दोस्तों बड़ी वाली किताब आती है, है ना, ये जो छोटी किरण प्रकाशन की आती है वो नहीं, बड़ी आती है जिसमें वो जीके के नाम से आएगी और उसमें इतिहास, ज्योग्राफी, राजनीति विज्ञान सारी ही चीज़ें हैं, ठीक है दोस्तों। तो उसमें से आपको जो जो आपके टॉपिक्स हैं सिलेबस से मिला लीजिए, उन टॉपिक्स को पढ़िए दोस्तों। उस किताब में से मैं कहता हूँ एक भी प्रश्न आपके बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। तो उस किताब को आप ज़रूर ले आइएगा, ठीक है ना। मोटी आएगी, सात आठ सौ पेज है दोस्तों उसमें, उसमें कंप्यूटर साइंस और साइंस वगैरह सारी चीज़ें हैं, उसको आपको पढ़ना नहीं है, जो आपके सिलेबस में वही पढ़ना है आपको, ठीक है ना। तो उसको ज़रूर ले आई ले आइएगा आप, है ना। दसवां प्रश्न है, गंगा अवतरण का दृश्य कहाँ मिलता है या कहाँ स्थित है? मामल्लपुरम, एलोरा, अजंता, बाघ। कहाँ स्थित है दोस्तों? तो मामल्लपुरम में स्थित है, ठीक है दोस्तों।
बारहवां प्रश्न है, निम्न में से पल्लव शा, पल्लव शासक ने पुलकेशन द्वितीय को पराजित किया था। किस पल्लव शासन, किस पल्लव शासक ने जो है पुलकेशन द्वितीय को पराजित किया था? किसने पराजित किया था बताइए? महेंद्र वर्मन, नरसिंह वर्मन, परमेश्वर वर्मन और नंदी वर्मन। किसने? नर, नरसिंह वर्मन प्रथम ने। नरसिंह वर्मन प्रथम ने जो है पुलकेशन द्वितीय चालुक्य शासक था। इस चालुक्य शासक पुलकेशन द्वितीय ने ही किसको पराजित किया था? हर्ष को पराजित किया था। और ये जानकारी हमको मिलती है किससे? ऐहोल प्रशस्ति से। किससे? ऐहोल प्रशस्ति से। ऐहोल प्रशस्ति के लेखक कौन है दोस्तों बताइए आप? रवि कीर्ति। कौन है? रवि कीर्ति है ऐहोल प्रशस्ति के लेखक, देखे थे हमने पिछले video में, ठीक है। अगला प्रश्न है तेरहवां, किस चोल शासक की उपाधि त्याग समुद्र एवं अकलंक थी? त्याग समुद्र एवं अकलंक थी। विजयालय, विक्रम चोल, राजराज प्रथम, कुलोत्तुंग। क्या आंसर हो जाएगा इसका? इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों, इसका आंसर है कुलोत्तुंग। कुलोत्तुंग की जो राजधानी है त्याग समुद्र और अकलंक थी, ठीक है ना। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट प्रश्न है, मदुरै कोंड की उपाधि धारण की थी। मधुर मदुरै कोंड की उपाधि धारण किसने की थी दोस्तों बताइएगा जल्दी से। मदुरै कोंड की उपाधि आदित्य प्रथम, परांतक प्रथम, राजेंद्र प्रथम, राजराज प्रथम। तो ये उपाधि धारण की थी दोस्तों परांतक प्रथम ने। किसने? परांतक प्रथम ने, ठीक है। पंद्रहवां प्रश्न देखते हैं दोस्तों। पंद्रहवां प्रश्न है, राजेंद्र प्रथम का समकालीन शैलेंद्र शैलेंद्र शासक था, ठीक है दोस्तों। शैलेंद्र शासक कौन था? श्री श्री मार विजय तुंग, महेंद्र वर्मन, बालपुत्र देव और कोई नहीं। तो कौन था दोस्तों शैलेंद्र शासक? राजेंद्र प्रथम का समकालीन श्री मार विजय, श्री मार विजय तुंग, ये था दोस्तों, ठीक है ना। दोस्तों ये जो चोलों में जो है, चोलों में राजेंद्र प्रथम का बहुत ज़्यादा नाम आता है, ठीक है ना। तो यही ज़्यादा महत्वपूर्ण शासक है इसमें। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस चोल शासक का गहड़वाल शासक गोविंद चंद्र से राजनीतिक संबंध था? बताइएगा दोस्तों। आदित्य प्रथम, परांतक प्रथम, राजेंद्र प्रथम, राजराज प्रथम। क्या है दोस्तों इसका आंसर बताइएगा दोस्तों। इसका आंसर भी जो है राजेंद्र प्रथम ही है, ठीक है दोस्तों, राजेंद्र प्रथम। दोस्तों पल्लवों में महेंद्र वर्मन ज़्यादा ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और इनमें चोलों में जो जो है राजेंद्र चोल ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है। सत्रहवां प्रश्न है, चोलों के संदर्भ में निम्न में से कौन सा विकल्प सही नहीं है? बताइएगा कौन सा विकल्प जो है सही नहीं है। राजधानी क्या है? तंजौर, संस्थापक विजयालय और राजराजेश्वर मंदिर का निर्माण राजेंद्र प्रथम। और राजचिन्ह क्या है? राजचिन्ह क्या है? धनुष। धनुष नहीं दोस्तों, इनका राजचिन्ह जो था वो था बाघ। बाघ था दोस्तों, क्या था राजचिन्ह? बाघ। इनके झंडे पर जो चिन्ह होता था वो बा, बाघ होता था, ठीक है। और धनुष जो था ये किनका था? धनुष था ये चेरों का था। किनका? चेरों का। और एक और पांड्य आता है, पांड्यों का जो था मछली थी। क्या था? मछली।
कोर्प मछली थी तो दोस्तों, ठीक है ना, ये आपको ध्यान रखना है, छोटी छोटी चीज़ें हैं। कोप्पम व कुडल संगम के युद्ध किन किन के मध्य हुए थे, किन किन के मध्य हुए थे, ठीक है दोस्तों। तो चोल चालुक्य, चोल पल्लव, चोल पल्लव, चालुक्य पल्लव और पांड्य चालुक्य। तो बताइएगा किन किन के बीच में हुआ, चोल और चालुक्यों के बीच में हुआ था दोस्तों। अब आप मुझे कमेंट करके ये बताइएगा कि कोप्पम के युद्ध में कौन जीता था और कुडल संगम के युद्ध में कौन जीता था, बताइएगा मुझे कमेंट करके, ठीक है ना दोस्तों, ये आपका काम है, ठीक है। अगला प्रश्न है दोस्तों, उन्नीसवां प्रश्न है, स्थानीय ग्रामीण स्थानीय स्वशासन के लिए जाने जाते हैं। दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, और आपकी परीक्षा में ये मान लो इसमें से आएगा तो ये आएगा। चालुक्य, पल्लव, चोल और पांड्य। दोस्तों कौन है इसमें? इसमें है दोस्तों चोल। चोल जो है अपनी स्थानीय स्वशासन, इनकी जो महत्वपूर्ण then है, इसी के लिए ये जाने जाते थे, ठीक है दोस्तों। स्थानीय स्वशासन की समिति जो है समितियों द्वारा संचालित होता था दोस्तों, और समितियों के जो सदस्य थे वो निर्वाचित होते थे गोटी सिस्टम के द्वारा, ठीक है। और दोस्तों निर्वाचित होने के लिए सदस्यों को भी योग्यताएं रखनी पड़ती थी, उनमें विभिन्न प्रकार की योग्यताएं थी, जैसे उसके पास कम से कम डेढ़ एकड़ भूमि हो और उसकी भूमि पर ही उसका मकान हो और वो जो है वैदिक मंत्रों का ज्ञाता हो, इस तरह की योग्यताएं निर्धारित करते थे। दूसरी बात, वो उसकी उम्र जो है पैंतीस वर्ष हो, ठीक है, इस प्रकार की योग्यताएं हुआ करती थी। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है स्थानीय स्वशासन चोलों का था। राष्ट्रमंडल, राष्ट्रमंडल, कोट्टम, नाडु, कुर्रम किस राजवंश की प्रशासनिक इकाइयाँ थी दोस्तों? यह भी बहुत महत्वपूर्ण है। क्रम से राष्ट्र सबसे बड़ा है, मंडल छोटा है, कोट्टम, नाडु और कुर्रम, ठीक है ना। ये ऐसा कैसा ही क्रम है, क्रम याद रखना। आ, मैं इसको क्रम बता देता हूँ। राम को, राम को क्या है? नाक। क्या है राम को? नाक। राम का जो भाई था कौन था? लक्ष्मण। उसने नाक काटी थी किसकी? शूर्पणखा की। तो ऐसे याद रखना, राम को नाक, राम को नाक, राम को नाक, ऐसे ऐसे करके आप याद रख लेना। राष्ट्र मंडल, कोट्टम, नाडु, कुर्रम, ठीक है ना, इस तरीके से याद रख लेना। तो किन की, किन की थी दोस्तों ये? ये थी चोलों की, चोलों की जो है प्रशासनिक इकाइयाँ थी, ठीक है। अगला है काशु क्या था? काशु क्या है? सिक्का, आभूषण, एक वस्त्र, एक जाति। तो काशु क्या था दोस्तों? काशु जो है सिक्का था, और सिक्का कैसा था? सोने का सिक्का था, ठीक है, ये भी याद रखना है। काशु और कलंजू सिक्के थे दोस्तों, ठीक है, चोल काल में। अगला प्रश्न है, चोल मंदिरों के संदर्भ में निम्नलिखित वक्तव्यों पर विचार कीजिए। दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। यह द्रविड़ शैली में बने हुए थे, गोपुरम इनकी विशेषता है। मंदिरों में देवदासी प्रथा प्रचलित थी, बिल्कुल। उपयुक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है दोस्तों, ठीक है ना। तो उपयुक्त में से उपयुक्त सभी कथन जो है दोस्तों क्या है, सही है, क्योंकि ये सारे एक दो तीन सही है, तो सारे कथन क्या है, सही है। दोस्तों जो दक्षिण भारत के ज़्यादातर मंदिर हैं वो किस किस शैली में बने हुए हैं? दक्षिण भारत के मंदिर द्रविड़ शैली में, द्रविड़ शैली में, ठीक है। जो होयसल वाले मंदिर हैं वो मंदिर जो है दोस्तों वो उत्तर भारत की शैली है, नागर शैली, और दक्षिण भारत की द्रविड़ शैली। और होयसल वाले मंदिर जो है वो बेसर शैली में बने हुए हैं, बीच की शैली है बेसर, ठीक है। उत्तर भारत में तो नागर थी, क्या थी, नागर। दक्षिण भारत में क्या थी, द्रविड़, ठीक है, द्रविड़, और बीच में थी बेसर। <clears throat> इस प्रकार से थी दोस्तों, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, तेईसवां प्रश्न इस प्रकार से है, राजेंद्र प्रथम के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? राजेंद्र प्रथम बहुत महत्वपूर्ण शासक है दोस्तों ये चोलों में। उसने एक वैदिक विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। उसने चीन के साथ सांस्कृतिक व व्यापारिक संबंध स्थापित किए थे। जावा, सुमात्रा, मलय आदि को जीता था, ठीक है दोस्तों। दोस्तों राजेंद्र प्रथम ने श्रीलंका को भी जीता था, ठीक है ना दोस्तों। एक बात और मैं बता देता हूँ आपको चोलों के संदर्भ में कि चोलों के पास में इतनी बड़ी नौसेना थी कि इसने पूरा जो अपना हमारे जो भारत के दक्षिण, दक्षिण पूर्वी जो राज्य हैं, म्यांमार, बर्मा, थाईलैंड, कंबोडिया वगैरह, इनको जीत लिया था। और ऐसा कहा जाता है कि चोलों के समय जो है, जो बंगाल की खाड़ी है वो चोलों की झील कहलाती थी, इतनी बड़ी नौसेना थी इनके पास में, ठीक है। तो बहुत महत्वपूर्ण है। तो इसका आंसर देखते हैं दोस्तों, ये पढ़ देख लिया था हमने, जावा, सुमात्रा, मलय आदि को जीता था। उसने मदुरै कोंड की उपाधि धारण की थी। अभी देखा था दोस्तों हमने, मदुरै कोंड की उपाधि किसने धारण की थी? परांतक ने। किसने? परांतक ने। तो ये करेगा क्या? बिल्कुल नहीं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? कौन सा कथन सही नहीं है? तो उसने मदुरै कोंड की उपाधि धारण की थी, ये गलत हो जाएगा। बाकी सारे क्या है, सही है, ठीक है। चौबीसवां प्रश्न देखते हैं, चोल प्रशासन में ओलेनाइकम कौन था? दोस्तों यह भी प्रशासन से संबंधित प्रश्न आएगा तो इसी में से आएगा, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, इसको याद रखना है, ठीक है। तो क्या है दोस्तों इसका आंसर? उच्च अधिकारी, प्रधान सचिव, राजा का निजी सहायक और राजस्व कर। तो दोस्तों इसका जो आंसर है वो प्रधान सचिव है दोस्तों, ठीक है। और दोस्तों ये और भी शब्द है, जैसे उच्च अधिकारी को पेरुंदनम कहा जाता है, ठीक है, पेरुंदनम ठीक है, और सिरुंदनम निम्न अधिकारी को, और राजा का जो सहायक था, राजा का सहायक को, को उदय, उदयम कट्टम, उदयम कुट्टम, उदम कुट्टम, उदम कुट्टम कहा जाता था। किसको? राजा के निजी सहायक को, ठीक है। और जो राजस्व कर था इसको क्या कहा जाता था? इसको आयम कहा जाता था। क्या कहा जाता था? आयम। दोस्तों इसको, इन चीज़ों को आप नोटबुक में लिख लीजिएगा, ठीक है, यदि आपने नहीं लिख रखा हो तो, या आपके नोट नोट्स में नहीं हो तो, ठीक है। पच्चीसवां प्रश्न है, कोरंगनाथ मंदिर, एवरातेश्वर मंदिर और त्रिभुवनेश्वर मंदिर आदि मंदिर संबंधित है किससे? चालुक्यों से, पल्लवों से, चोल से, पांड्य से, ठीक है दोस्तों। तो किससे संबंधित है? किससे संबंधित है बताइए? चोलों से संबंधित है दोस्तों। किससे? चोलों से संबंधित है दोस्तों, ठीक है ना। अगला प्रश्न है दोस्तों, दोस्तों ये सारे प्रश्न मैंने आपकी जो कक्षा दसवीं और बारहवीं की किताबें हैं उनमें से ही लिया है दोस्तों। दसवीं की किताबों में तो बहुत कम प्रश्न है, बारहवीं की किताब में ही ज़्यादा प्रश्न है, और बारहवीं की किताब में हमको केवल चोल ही, मतलब चोल वाला ही टॉपिक है, बाकी पल्लव और चालुक्य वाला उसमें टॉपिक नहीं है, तो ज़्यादा महत्वपूर्ण हमारे लिए चोल ही है, ठीक है। छब्बीसवां प्रश्न है दोस्तों, छब्बीसवां प्रश्न इस प्रकार से है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? कौन सा कथन जो है सही नहीं है? तो पल्लव वंश का संस्थापक सिंह विष्णु था, मत्त विलास प्रहसन के लेखक महेंद्र वर्मन प्रथम था या प्रथम है, पल्लव वंश के अधिकांश शासक जैन थे, कांचीपुरम चोलों का प्रमुख शैक्षणिक केंद्र था। बताइए दोस्तों जल्दी से, पहला सही है क्या, दूसरा सही, तीसरा सही, कौन सा सही नहीं है बताइए दोस्तों। कांचीपुरम या कांची जो है चोलों का नहीं था, ये किनका था? पल्लवों का। किनका? पल्लवों का था दोस्तों, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी वाला हो जाएगा। कौन सा आंसर हो जाएगा इसका? डी वाला आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिएगा जल्दी से, विक्रमांक देव चरित्र या विक्रम विक्रमांक देव चरितम के लेखक विल्हण किसकी राज्यसभा से संबंधित था? तो बताइए, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, विक्रमादित्य षष्ठ, सत्याश्रय, पुलकेशन, ठीक है। तो दोस्तों चालुक्य नरेश जो था एक विक्रमादित्य षष्ठ, इसकी राज्यसभा में था कौन? विल्हण, ठीक है ना। और इसने विक्रमांक देव चरित्र की रचना की थी, ठीक है दोस्तों। ये ध्यान रखना है आपको, ये भी यदि परीक्षा में आएगा तो ये प्रश्न जरूर आएगा आपके, ठीक है। ये भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। मैं बता देता हूँ आपको कौन ये, ये जो प्रश्न है सबसे ज़्यादा बार परीक्षा में रिपीट हुआ है, तो इस वजह से बहुत महत्वपूर्ण है। रिपीटेड क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं छोटी परीक्षाओं में। मिताक्षरा के लेखक विज्ञानेश्वर को किस राजवंश से संबंधित था या इसको किस राजवंश ने जो है आश्रय दिया था? तो बताइए, मिताक्षरा जो है दोस्तों हिंदू सामाजिक व्यवस्था है, इससे संबंधित है। ये एक प्रामाणिक हिंदू कानून की प्रामाणिक पुस्तक है, ठीक है। ये पूरे भारत में लागू है, बंगाल को छोड़कर। बंगाल में जो है दाई भाग, दाई भाग, दाई भाग जो है वो लागू है, ठीक है, बंगाल में।
दाएं भाग के लेखक कौन है दोस्तों? आप हमने पिछले video में देखा था, तो दाएं भाग के लेखक है जीमूतवाहन। कौन है? जीमूतवाहन, ऐसे लिख लिया करो दोस्तों आप, जीमूतवाहन, ठीक है। अगला प्रश्न है
उनतीसवां प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान चालुक्य राजवंश से संबंधित नहीं है, नहीं था? ठीक है, वातापी, कल्याणी, वेंगी, वल्लभी। तो दोस्तों यहाँ वातापी में भी चालुक्यों की राजधानी रही है, कल्याणी में भी रही है, वेंगी में भी रही है, ठीक है। कहाँ नहीं रही है? वल्लभी में नहीं रही है, ठीक है दोस्तों। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? वल्लभी हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। राजधानी के संबंध में ये प्रश्न है, ठीक है। अगला प्रश्न है दोस्तों, तीसवा और लास्ट प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान मामल्लपुरम या महाबलीपुरम के संदर्भ में सही नहीं है? देख बताइए दोस्तों। पहला है पल्लव कला का प्रमुख केंद्र, हेनसांग की यात्रा, रथ मंदिर और पश्चिमी तट पर, ठीक है दोस्तों। तो बताइए ये पल्लव कला का केंद्र था, तो बिल्कुल था दोस्तों, हेनसांग ने बिल्कुल यहाँ यात्रा की थी महेंद्र वर्मन प्रथम के समय, और ये रथ मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है दोस्तों, हमने देखा था। और अगला जो है पश्चिमी तट पर स्थित है दोस्तों, ये इस तरीके से दक्षिण भारत का मानचित्र है, ये पश्चिमी तट पर नहीं दोस्तों, ये पूर्वी तट पर स्थित है, ठीक है दोस्तों। जिसको वर्तमान में कोरोमंडल कहते हैं, और पहले इसको चोलों की चोलों का राज्य होने के कारण चोलमंडल बोला जाता था, ठीक है दोस्तों। अंग्रेजों ने चोलमंडल को कोरोमंडल कर दिया, क्योंकि अंग्रेजों को चोलमंडल बोलने में दिक्कत आती थी, तो उन्होंने कोरोमंडल कर दिया इसका नाम, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? पश्चिमी तट पर न होकर के महाबलीपुरम या मामल्लपुरम पूर्वी तट पर स्थित थे, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों आज के इस video में हमने देखे हैं तीस प्रश्न, तीसों तीस प्रश्न में से आपके कितने प्रश्न सही होते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और आने वाले video में दोस्तों हम देखेंगे उत्तर भारत से संबंधित राजवंश, गहड़वाल, परमार और चौहानों से संबंधित तीन राजवंश देख लेंगे दोस्तों, तीन चार राजवंश, और उससे संबंधित तीस महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे। तो आप एक बार उस टॉपिक को देख लीजिए ताकि आप जो है ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न सही कर पाएँ और आपका रिवीजन हो जाए क्वेश्चन क्वेश्चन आंसर के माध्यम से, ठीक है दोस्तों। आज थोड़ा बोलने में दिक्कत आ रही है दोस्तों, सर दर्द हो रहा है, इसलिए शायद आपको आवाज़ में थोड़ी मिस्टेक नज़र आ रही होगी, ठीक है दोस्तों। ओके, आज के लिए इतना ही, thank you.